कि नमस्कार दोस्तों मैं विकास चाटन ट्रेट से आपका स्वागत करता हूं कॉमोडिटी के इस आउटलूक पे तो जैसा कि पिछले हथे का मेरा व्यू था बजार उसी लाइन लेंग में ही ट्रेट किया इस पुरे विक तो आज आई यह बात करते हैं हम लोग की गोल्ड औ कि लाश्ट विक भी हम गोल्ड पे बुलिस थे तो गोल्ड देखिए इस वीक भी अगर मैं वीकली चार्ट खुल लूँ तो प्रिविएस वीक हम लोग यहां बंद हुए थे 53,890 के करीब में इस वीक हम लोगों को फिर गोल्ड ने ऑपरचुनिटी जा थे कि मैंने लाइन अगर बाइन परचुनिटी रहेगा नीचे मिलता है तो लेना है 53,461 तक आया वहां से भी गोल्ड 54,290 है और हाई कर चुक है 54,400 का तो देखिए गोल्ड ने जैसा कि मेरा इनलिस था इस वीक भी आपको अगर आपने लोवर लेवल में इंटर किया होगा नहीं भी किया आपको 500-1000 परट का गोल्ड पे इस वीक में आपको मूव मिला है तो इस इस दा पावर आफ अनलिस इस दा पावर अफ चार्ट सिल्वर में भी इस वीक पुलिसी थे और सिल्वर देखिए जो मार्क किया हुआ था जो मैंने मार्क कर रखा था लोवर लेवल के कि यहां तक तो भी बाइक ऑप्शन मिलेगा एंड देखिए जस्ट इस मार्किंग के पास आके सिल्वर ने वापस से वहां से करीब करीब अड़ाईजार का तेजी दिया अब आईए बात करते हैं कि अगले वीक क्या होने वाला है गोल्ड और सिल्वर पे और आप ट्रेड को कैसे प्ल तो देखिए में एक पॉजिटिव सिग्नल है ठीक है में से इस्टिल गिविंग अभी सिगनल ओके एंड गोल्ड में अभी भी ट्रेंड उपर का है मेरे को गोल्ड का अल्टिमेट टारगट तो इस हाइस को टेस्ट करता हो लगता है यह 55,082 तो गोल्ड नेक्स्ट वीक के अब गोल्ड के लिए जो जगा हो जाएगा सपोर्ट का इस पर गोल्ड के लिए अभी भी जो गोल्ड के लिए मैं एकवार इसमें, I guess, इसमें MECD लगा देता हूँ, इसको कभी-कभी मैं देखता हूँ, इट किफसा से, क्लियर कट पिक्चर की क्या हो रहा है, मैं दोस्तों, मैंने चार्ट को थोड़ा यूजर फ्रेंडली बना दिया, थोड़ा सा ज्यादे इंडिकेटर्स कुल गया मैं हर चीज़ों को देख लेता हूँ, कि क्या ट्रेंड है, तो बट आपको उतरा रिकवार्मेंट नहीं पड़ता है, आपको जस्ट देखिए, तो अभी देखिए, MECD में भी डेली चार्ट में एक डुलिस क्रॉसोवर चल रहा है, तो कोई पैनिकला सिच्योशन नहीं ल तो कि अगर डीप मिलता है, तो डीप अगर मेरे को यहां तक मिलता है, तो इस लेवल, 53,550 और 53,700 तो अगर 53,700 तक या 500 तक कर डीप मिल जाता तो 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 बाइंग ऑपर्चुनिटी, बाटम में सपोर्ट मेरा 53,200 का रहेगा, तो यह लेवल ब्रेक कर जाता है, तो वी वि इस वीक वापस तेजी लगता है, और आई बिलिव कि गोल्ड इस हेडिंग फोर 55,000, 55,000 के पास आके कहीं गोल्ड में एक थोड़ा प्रॉफिट वुकिंग आ सकता है, आप देख रहे हैं मंतली चार्ट में जब यहां पर भी यह रिस क्रॉसवर हो तो दो मेरे इतना बहें इसके करीब तक कहीं गोल्ड जाएं तो और भी देखिए जो सिच्वेशन बन रहा है, जैसे चीजे बन रही है, इट माइड भी कि गोल्ड इस लेवल्स को भी तोड़ दे, तो बी प्रिपेरड फोर ए वैरी बुग, बिग अप मुविन गोल्ड बट मैं आपको हर वीक ले कि वो नहीं है, बट हम लोग एक एक वीकली ब्लॉक में अनलेज करते हैं, तो अगर यह 54,500 के उपर क्लोज दे देता है, और बंडे का अगर उसके उपर maintain करता है, तो भाई गोल्ड, एक छोटा stop loss दीजिएगा इस रेंज का, अगर यहां पर भी गोल्ड नहीं रुखता है, तो देन बाई नहीं है, और इस लेवल, 53,400-500 के निचे में दाई करिएगा, और 53,200 के निचे का stop loss लगाईएगा गोल्ड में, बट गोल्ड का भी बुलिस है, अगर आज ही अगर यह गोल्ड का चार्ड भी बुलिस है, अब अगर आज ही अगर यह गोल्ड जी या कोई रिवर्सल केंडल बग जाता है, तो देन वी लेप तो थिंक कि देखे मेरे एक अपर लेवल का टार्गट में यहीं तक रखा था, बीटली चार्ट के साब से, तो यही एक पीके Silvr के लिए एक रेईश्टेंस क्लस्टर भी था, और यहीं पर Silvr मतली चार्ट के साब से रुका भी है, और रहदर देन मैं बात कर वीकली चार्ट के साब से भी, अगर बट्ड ट्रेंड इस वीकली चार्ट का ट्रेंग बहुत अच्छा है, अब मैं अगर आज डेली चाट में वैसे तो इस रेजिस्टेंस जोन के पास अगर कोई डोजी बन जाता है तो मंडे वेट करिए इसके हाई को तूपने का 67,800,900 के उपर का अगर हाई टूड जाता है तो यह उसके स्टापलास में आफ सिल्वर में सौड भी कर सकते हैं तो डेली चाट में अगर कहें डोजी बन जाता है इस रेजिस्टेंस जोन के पास 67,900, 68,000 के पास जो हाज बन रहा है डोजी अगर बन गया जो कि मैं डेली चाट में आपको दिखा रहा हूं अगर यह जैसे अगर को डोजी बन जाता है तो देन मंडे को अगर इसका लोड करीब का कम से कम दो हजार पाइंट का मिनिमम ममलगों को डावड डिलेगा तो मैं सिल्वर पर बुलिस प्ले नहीं कर रहा हूं तो अगर यह चोटा डोजी बनता है तो बट अगर यह डोजी नहीं बनता और अगर आज उपर बंद कर देता है या 67,800, 900 के करीब बंद कर देता है और मंडे को 67,900 के उपर ही मेंटेन करता है तो बाई सिल्वर 67,300 के स्टॉपलोस लगाईएगा बाई सिल्वर टारगेट रखेगा 69,500 और 70,800 है तो दोस्तो यह था मेरा कॉमोडिटी का अनालिसिस जिसमें की गोल्ड और सिल्वर में लोगों ने बात कर लिया अब आई हमनों कुरूडल पर बात कर लेता है कि लास्ट विक मैंने बताया था कि कुरूडल में गॉटम बनने का कदार हो रहा है बड़ कितरे देर तक उसको सस्टेन करेगा इडों को वीकली चाट के इसाफ से था मैंने यह बताया था कि यह लेवल तो यह लेवल अगर तोड़ देता है इस वीक में तो कुरूडल में और परिशानी बढ़ेगी जो कि कुरूडल ने किया देखे लास्ट वीक इसने इस लेवल को लेके 6548 पर गया था बट मैंने मार्क किया था कि अगर यह यह लेवल तोड़ता है तो बड़ी परिशानी को इसे होगा एड कुरूड डाउंवर्ड 5700 और मेभी 5500 तक आ सकता है तो दोस्तो वीकली चार्ट में यही कुरूड के लिए बहुत वाइटल सपोर्ट अब देखे इतना टूट चुका है अल्मोस्त 9600 से 6000 के करीब आ चुका है और हो सकता थोड़ा और करेक्शन इसकलेट होके 5500-5700 तक आ गए तो दोस्तो यह जो पूड के सौट करने का नहीं है वीकली चार्ट में MSCD में एक रिवर्सल बन रहा है डेली चार्ट में कुरूड बॉटम आउट होने की कोसिस कर रहा है ठीक है, MSCD में भी एक bullish crossover बन सकता है, ठीक है, hourly chart की बात करूँ, तो hourly chart में already MSCD में bullish crossover बना है, पट यह almost अपने long term EOS के नीचे है, and मेरे पास कोई buy signal नहीं है, तो, भी hourly chart के थाफ से, CRUDEAL में 6300 का strong resistance zone है, तो CRUDE में हम लोग कुछ ऐसा प्लांग करते हैं कि अगर यह नीचे मेरे को इस zone पे मिल जाता है, 5700 के करीब में, तो we will go long, और अगर 5400 के करें मिल जिया तो और मज़ा है, तो यह दो जोन को देखिएगा, अगर 5700 के नहीं रुखता है, कोई reversal candle नहीं देता है, तब वेट कर जाएगे का 5400, 5500 के बीच में CRUDE को mandatory buy करिएगा, एक इस stop loss दीजेगा 5300 के नीचे का और bounce में वापस से target रखिएगा 6000, 6300, तो यह CRUDEAL का level रहेगा दोस्तों, तो इसको हम लोग ऐसे ही play करेंगे, and this is the thing कि जो हम लोग CRUDEAL पे करेंगे, यह buy का strategy में रखूँगा, CRUDEAL, buy on divs at the rate of support, support के पास आएगा तो हम लोग buy करेंगा, तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, like करिए, comment करिए, share करिए, और अगर आपको लगता है कि मैं इस वीडियो को आपके लिए और favorable बना सकता हूँ, और आपके लिए और educated बना सकता हूँ, तो प्लीज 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 अपना comment box में अपना feedback जरूर दीजिए, ताकि मैं अगर आप कुछी बताओगे ने, तो मैं समझूँगा ने, अगर आप अपना requirement अगर मेरेको बताओगे ने, तो मेरेको अप्रेडिशन करने में मज़ा नहीं आएग प्लीज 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 अपना वैलेवल शुट्वा कमेंड बॉक्स में दीजिए ताकि मैं और अच्छे से आपके लिए इसको और गुरुचक और इंट्रेस्टिंग और एडुकेटिव और इंफरमेटिव मना सकते तो दोस्तों इस विक के लिए अलवीदा लेता लोग करते तो